मुझे उनके बारे में जानकर बहुत दुख हुआ केविन और आशली की ग्रैन्टमा अब हमीशा के लिए उनसे दूर चली गई है जैसे कि तुम्हें पता है तुम्हारी ग्रैन्टमा बहुत अमीर थी और उन्होंने तुम्हारे लिए अपनी सारी सेविंग्स छोड़ दी है क्या सच में ये पैसे अब तुम्हारे है अब हम अब हम अपनी गरीबी के बारे में बूल सकते हैं शुक्रिया ग्रैन्टमा केविन और आशली की अपनी क्लासमेट से नहीं बनती मैं इन बदमाशों से परिशान हो चुकी हूँ ये हमेशे ऐसे ही करते हैं पर हम ये सब ठीक कर सकते हैं वैसे अब हम मिल्यनेर हैं तो ये बात है तुम्हें पता है तुम दोनों बहुत कूल हो साथ में सेल्फी लेना चाहोगे हैश्टेग बेस्ट फ्रेंड्स मुझे मेक ओवर चाहिए तुम्हारे लिए? बिल्कुल नहीं इतने पैसे सही रहेंगे? मेरे सेलोन में आपका स्वागत है ये हुई न बात मैं तुम्हें बिल्कुल सुन्दर बना दूँगा ये काफी मज़दार होने वाला है ओ, वाँ ऐसे तो मैं रेट कार्पिट पर भी जा सकती हूँ और अब केविन के नए लुक की बारी है उसे कुछ नए कपड़ी की जरुरत है ओ, क्या ये पुराने है? फैशन गूरू इन कपड़ों से जादा कुछ नहीं है तुम जरूर मेरे साथ मज़ाग कर रहे हो नहीं, मैं ऐसे नहीं रह सकता कोशिच भी मत करना वा, गोल्ड और फर, अमीरों वाले कपड़े अब सब देख पाएंगे हम कितने अमीर है अ, मुझे अपनी जॉब बहुत पसंद है न्यूटेलर से बेटर और क्या हो सकता है केविन आ गया हे, शेर करोगी उपस, आशन ने तो सारा खा लिया मैं खुद को रोक नहीं पाई ये तो किसी के साथ भी हो सकता है वा, तुमने न्यूटेलर का इतना बड़ा चार ओडर किया था केविन ने ये खुद के लिए खरीदा था और ये तुम अपने प्यारी बेन के साथ शेर नहीं करोगे बिल्कल नहीं, ये सारी चॉकलेट तो देखो खुजबू कितने अच्छी है बस मुझे भी ये चाहिए चॉकलेट शेक के से रहेगा हे, तुमारी हिम्मत कैसे हुई ओ, पर मैंने कर दिया कितना स्वादिष्ट है ठीक है, तो मैं सारा पी लेता हूँ ओ नो, मेरे हिसाब से ये काफी बुरा आइडिया था मुझे लगता है मैं फटने वाला हूँ जब कोई अचानक अमीर हो जाता है तो उसका सब कुछ एक साथ खरीडने का मन करता है मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या क्या चनू लगता है आशले शॉपिंग करने में कुछ जादा ही मगन हो गई है चलो देखे तुम्हारे पास और क्या क्या है वाह मुझे ये बार्बी चाहिए क्या हम ये खरीड ले अब आशले मानने नहीं वाली ये फर्श पर किरेवे खिलोनों का क्या तुम्हें इनकी किमत चुकानी होगी हे सर क्या आप मेरी बात सुन रहे हो ये लो, चेंज रख लो अच्छी बात है कि अभी मेरी शिफ्ट है ये प्यारी है ना चलो अपने नए घर चले ओ, लगता है किसी को प्यार हो गया है हमें सारी के सारी नई मूवीज देखनी होगी थोड़े से पॉपकॉन कैसे रहेंगे? हर बाल की तुरह छोटा वाला ले ओ, नहीं तो मीडियम या किंग साइज कैसा रहेंगा? ये सब बहुत छोटे हैं हम ये वाला लेंगे पूरी मशीन? ये नहीं खरीच सकते? क्या? मेरे पास एक आइडिया है फिर हमारे पास पूरी मूवी के लिए काफी पॉपकॉन होंगे नहीं? ओ, ठीक है अब हम रात बर मूवी देखेंगे आशले और केविन के लिए ये काफी अराम दायक है पर बाकियों के लिए नहीं ही, तुम मेरा व्यू खराब कर रही हो चुप रहो फ्लीज मैं कुछ नहीं सुन पा रही इतने सारे पॉपकॉन सिर्फ हमारे लिए और पीछे बेटे बिचारों को पता ही ने चलेगा कि मूवी खतम कैसे हुई ओ, नो हम इस स्कूल के लिए देर हो रही है केविन, उठो ओ, ओ, ये क्या हो रहा है दो मिनिट में बेल बजने वाली है गपराओ मत आशले मेरे पास एक बड़िया प्लान है बड़ा भाई सब सॉल्ट कर देगा मैं कैब को बुलाता हूँ पदे शेहर में कोई कार ही अवेलिबल नहीं है क्या पुसीबत है अब मेरा मैक टेस्ट चूट जाएगा चुप रहो अब ये क्या करने वाला है हमें अब चलना होगा वाँ ये तो एक असली का हेलिकॉप्टर है ये रही सीड़ी क्लास में जाने के लिए प्राइवेट हेलिकॉप्टर क्यों नहीं शुक्रिया ग्राइट मा स्कूल केफेटेरिया में तो भीड लगी हुई है आशले और केविन की वज़ा से प्लीज हमें भी लेना है चलो कोई नहीं तुम पहले ले लो भाई और भेन तो स्कूल में सेलिबरेटी बन गए है जल्दी अपना खाना लो और फिर यहां से चलते है एक्सक्यूज मी मिस्टर प्रिंसिपल मेरे ओफिस में तुम दोनो तुमने सुना प्रिंसिपल ने क्या कहा चलो चले गरबर हो गई क्या आप हमारे प्रिंस को स्कूल बलाओगे प्लीज आपके लिए खास लंच है पीज़ा और बर्गर्स कोई मुझे चूटी काटो लो मज़े से खाओ इसकी उमीद नहीं थी पर यह अच्छा है प्रिंसिपल हमारे लिए सोडा भी लाए है कोका कोला के सीईओ के पास चले तुम पक्का यह डिल करना चाहते हो ओ हाँ, हम सारे शेयस करी देंगे अब आप कोका कोला कॉपरेशन के नए मालिक है वाँ, तो ये है खूपिया रेसिपी क्यों न हम भी एक बनाए हे, ये बड़िया आइडिया है एशले और केविन नया फ्लेवर बनाने के लिए बहुत मेहनत कर रहे है मैं तुम्हें बता रहा हूँ ये बहुत बड़िया होने वाला है मेरे हसाब से अब ये तयार है चक के देखता हूँ चलो, शर्माओ मत, मुझे दो मैं भी ट्राइ करना चाहती हूँ स्टोर में नई केविन कोला और एशले कोला आई है डिजाइन तो देखो जरा और टेस्ट तो बहुत ही बड़िया है दस में से दस वा, देखो ये वही है हाँ, हमने ही इस प्रोड़क्ट को इन्वेंट किया है मैंने भी मदद करी है केविन कोला ट्राइ करें आपको जरूर पसंद आएगी शुक्रिया ग्रैनमा मिल्लियन डॉलर्स के लिए टेक स्टोर कितने मज़दार होते हैं और केविन ट्रेंटी बनना चाहता है मुझे तुम्हारे आका सबसे हाइटेक गैजट चाहिए चलो आपको दिखाता हूँ आइफून 14 कुछ खास अच्छा नहीं है तुम पक्का प्लेस्टिशन 6 को मना नहीं कर पाओगे ओ नहीं मुझे कुछ खास चाहिए कितना जिद्धी कस्टमर है इन सूपर ग्लासे से आप देख सकते हो कि सामने वाला इंसान का कोई सोलमेट है या नहीं मैं एक बार ट्राइ करके देखता हूँ लगता है कि यह लड़की सिंगल है मुझे यह पसंद आया यह अलग है अब सूपर ग्लासे से को टेस्ट करने का समय है ओ, यह मुझे क्या देख रहा है तो एमिलिया सिंगल है यह तो अच्छी बात है मेव क्या है वा, यह कितने काम की चीज़ है हे, तुम क्या कर रहे हो नहीं, तुम गलत समझ रहे हो लेकिन ब्रेंडन सर्फ खुद को ही प्यार करता है अब और सूपर कैज़िट्स नहीं कितनी बोरिंग क्लास है हे, क्यों न हम अपना पूरा स्कूल खरीद ले दी, यह रही आपकी चाबी वाला, एक आम स्कूल एक पार्टी हाउस बदल चुका है और अब पार्टी का समय है अब से क्लासेस नहीं अब सुबा तक सिर्फ नाच और गाना चलेगा कैविन और एशले आठ करीदने की सोचते है हम कुछ बहुत कीमती खरीदना चाहते है फिर आपको इसे देखना चाहिए वो, बिले आइलिश का टूथ प्रेश हम यही चीज जून रहते जितने चाहिए उतने पैसे ले लो क्या एक टूथ प्रेश के लिए इतने सारे पैसे मैं ऐसा नहीं होने दूँगी रुको बच्चो क्या ये ग्रैंड मा है और ये गुसे में लग रही है तुम मेरे सारे पैसे इस चीज पर खरच कर रहे हो मैं तो डर ही गया मैंने जो अभी देखा उस पर मुझे यकीन नहीं हुआ बाकी सारे वसीहत बोबो को मिलती है ग्रैंड मा ने सारे पैसे अपने प्यारे पैट के नाम कर दिये है सच में ये ज़्यादा भैतर है क्या आप जानना चाहते हैं कि केविन अपनी गल्फरिंड के साथ डेट कैसे बिताता है तो अमीर और गरीब की डेटिंग वाली वीडियो देखें कि केविन बिना पैसु के कैसे डेट अरेंज करता है इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाए